है एनटीए की वेबसाइट पे N T A dot A C dot in पे आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं, देखिए अगर आप नीचे जाते हैं, यहाँ पे देखिए कोई भी पब्लिक नोटिस नहीं आया है। यहाँ पे अभी तक 27 अक्टूबर का नोटिस है, वो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसके लिए है। यहाँ पे अभी तक कोई नोटिस नहीं है, यानी कि एनटीए की वेबसाइट पे ऐसा नोटिस नहीं है। अब हम चलते हैं Ugc net की वेबसाइट पे। तो देखिए जैसे हम Ugc net की वेबसाइट पे जाते हैं, ठीक है, तो हम, हम चलते हैं यहाँ पे Ugc net की वेबसाइट पे। तो हम जैसे वहाँ पे क्लिक करते हैं, देखिए Ugc net की वेबसाइट पे देखते हैं, तो देखिए यहाँ पे भी आपको कोई नोटिस नहीं देखने को मिलता, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे भी कोई नोटिस नहीं है। यहाँ पे लेटेस्ट नोटिस है जो बाईस दस दो हज़ार इक्कीस का है, वही जो एग्ज़ाम रिशेड्यूल का था, यहाँ पे भी नोटिस नहीं है, ठीक है। उसके अलावा देखिए Ugc net की अदर कोई वेबसाइट अगर है भी तो वहाँ पे कोई नहीं है। अगर आप Ugc net की एक और वेबसाइट चेक करेंगे वहाँ पे भी कुछ नहीं है। तो कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे कुछ नहीं है, Ugc net की वेबसाइट पे कोई यहाँ पे डेट शीट नहीं है। अब आपको हम बताऊँ, सो देखिए ये डेट शीट सब जगह वायरल हो रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप यहाँ पे ख़ास तौर पे देखिए, देखिए ये स्क्रीनशॉट जो है सभी जगह पे वायरल है। देखिए ये मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, ऐसे ही तीन पेज हैं जो बताए जा रहे हैं कि Ugc net की तरफ से जो डेट शीट है वो लॉन्च की गई है। आप सबसे पहले यहाँ पे देखिए, गौर करके देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, तो इसका जो एग्ज़ाम है वो है इंग्लिश का। और उसके बाद देखिए छब्बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस उसका एग्ज़ाम है हिस्ट्री का, पॉलिटिकल साइंस का, उनतीस ग्यारह को है कॉमर्स का, और तीस तारीख को है ये एग्ज़ाम, ठीक है। आपने ये देखें, देखिए यहाँ पे शिफ्ट भी लिखी हुई है, यहाँ पे इसके कोड भी दिए हैं, यहाँ पे सब्जेक्ट भी दिया है। तो यहाँ पे देखिए पहली बात तो ये बताया गया है कि एग्ज़ाम 25 से स्टार्ट है, जबकि एग्ज़ाम कब स्टार्ट है, 20 नवंबर से। आप देखिए सभी कह रहे हैं कि इसकी डेट शीट आ चुकी है, बहुत बड़े चैनल ने भी, कई चैनल जो है रेपुटेटेड चैनल है, ठीक है, उन्होंने भी वीडियो बनाई है। हालांकि ये Fake है। Fake होने का कारण क्या है आपको पता है कि मैंने आपको जैसे अभी थोड़ी देर पहले वेबसाइट विजिट करके बताया, एनटीए की वेबसाइट पे कोई ऐसा नहीं है, Ugc net की वेबसाइट जो है उस पर ऐसा कोई नोटिस नहीं है। कुछ कह रहे हैं कि नोटिस आया था हट गया, ऐसा कुछ नहीं है। अब आपको इसको मैं प्रूफ दिखाता हूँ, देखिए Fake कैसे है। आपको इसमें इसका मैं आपको लाइव यहाँ पे प्रूफ दिखाऊंगा। प्रूफ क्या है, देखिए, देखिए आप यहाँ पे देखिए, इसे गौर से देखिए, आपको मैंने यहाँ पे बताया था, तो देखिए सेम देखिए। अब देखिए यहाँ पे ये है न्यू जो Fake है, ये है ओल्ड वाला। ये ओल्ड कौन सा है? जो पिछले साल सितंबर 2020 में एग्ज़ाम हुआ था ना, ये वो वाला नोटिस है। तो हुआ क्या है कि इन्होंने पिछले साल का जो नोटिस था उसमें एडिट करके डेट को एडिट कर दिया, सब्जेक्ट वही रहने दिए, डेट को एडिट किया और उसे बता दिया कि ये नया है। अभी देखिए यहाँ पे लिखा है, आप यहाँ पे गौर करके देखिए, ठीक है, आप मैच करके खुद से देखिए। यहाँ पे लिखा है पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को एग्ज़ाम है इंग्लिश का। यहाँ पे देखिए जो ओल्ड वाला था जिसको एडिट किया गया, यहाँ पे लिखा है एक दस दो हज़ार बीस को एग्ज़ाम किसका था, इंग्लिश का। छब्बीस ग्यारह को बताया जा रहा है न्यू नोटिस में कि एग्ज़ाम है हिस्ट्री का और पॉलिटिकल साइंस का, जबकि यहाँ पे बताया जा रहा है कि नौ दस दो हज़ार बीस को एग्ज़ाम था हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस का। यहाँ पे देखिए फ़र्क कहाँ पे है, यहाँ पे डेट्स में फ़र्क है, ये डेट और ये डेट, सिर्फ डेट को यहाँ पे एडिट किया गया है, यानी कि पुराने नोटिस को डेट में एडिट करके नया बता के यहाँ पे किया गया। आप देखिए हर बार क्या होता है कि हमेशा एग्ज़ाम की डेट चेंज होती है। ऐसा नहीं कि देखिए यहाँ पे कि एक दस दो हज़ार बीस को भी इंग्लिश का एग्ज़ाम था, अब भी वही है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे क्या किया है देखिए, यहाँ पे आप मैच कर सकते हैं ये वाली सब्जेक्ट की लिस्ट और ये वाले सब्जेक्ट की लिस्ट बिल्कुल सेम है, एज it is है। फ़र्क कहाँ पे है? फ़र्क है इस डेट में और इस डेट में। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस है। अभी तक किसी वीडियो में आपको ये डिफरेंस नहीं बताया गया, वो अकेले नोटिस को जजमेंट कर रहे हैं, लेकिन आपको मैं यहाँ पे प्रूफ दिखा रहा हूँ कि ताकि आप इसे अच्छे से देख सकते हैं। सो देखिए यहाँ पे लिखा है चार ग्यारह को एग्ज़ाम है असमी मलयालम का, यहाँ पे लिखा है तीस ग्यारह को। तो कहने का मतलब क्या है कि डेट को चेंज किया गया, सब्जेक्ट वही है, यहाँ पे डेट कुछ और है, यहाँ पे कुछ और है। तो आप तब तक बिलीव मत करिए जब तक आपको ऑफिशियल नोटिस कोई ना आ जाए। तो ये Fake है, आप इसे ध्यान से देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करिए और साथ में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। सो।